So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन भी करते हैं। इस प्रकार झारखंड के एक जिला बोकारो जिला से लेकर के चौकीदार का भर्ती फाइनली इसका जो रिजल्ट है वो प्रकाशित कर दिया गया है। साथ ही साथ जितने भी अभ्यर्थी बोकारो जिला से संबंध रखते हैं, साथ में आप लोगों ने चौकीदार भर्ती का एग्जामिनेशन दिया था, तो आप सबों को यहाँ पे सूचित किया जाता है। जैसा आप देख सकते हैं 28 सितंबर 2024 को आप लोगों का सुबह 5 बजे से रनिंग है। रनिंग कहाँ पे होगा? सेक्टर 4 सेक्टर 12 के मैदान में समय उपस्थित होकर आप लोगों को शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने या सूचना निर्गत किया जाता है। देखिए इस स्थान पर आप लोगों का 28 जुलाई 2024 को रनिंग कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके लिए आप लोगों का जो फाइनल रिजल्ट है वो प्रकाशित कर दिया गया है। तो जो दूसरे ज़िले के अभ्यर्थी हैं आप लोग यहाँ पे बने रहिए। चूँकि कट ऑफ कैसे जारी किया गया है, रिजल्ट कैसे जारी किया गया है, कितना गुना रिजल्ट जारी किया गया है, उसका सारा जानकारी यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा। और रिजल्ट किस प्रकार, क्या बीट संख्या प्रखंड या फिर पूरा जिला या पंचायत लेवल पर बनाया गया है, उसका भी संपूर्ण जानकारी आप लोग को दिया जाएगा। चूँकि आने वाले समय में आप लोग भी इस प्रोसेस से ही गुजरने वाले हैं। ये देख सकते हैं ये संपूर्ण पीडीएफ जो कि 485 पेज में आप लोगों का रिजल्ट है जो कि वो प्रकाशित किया गया है। और ये भी एक बहुत ही अच्छी बोकारो चौकीदार के अभ्यर्थियों के लिए है। चूँकि यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही फेयर तरीके से, जैसा कि अभी आप रिसेंट में देखे होंगे रामगढ़ और बोकारो जिला में हर एक अभ्यर्थी का, जितने अभ्यर्थियों ने एग्जामिनेशन में भाग लिया, देखिए कुल यहाँ पे आप देख सकते हैं कुल कितने अभ्यर्थियों ने भाग लिया है, 3877 अभ्यर्थियों ने भाग लिया। और सभी का यहाँ पे जो ऑब्टेन्ड मार्क है ये इधर देख सकते हैं, ये कुल 50 नंबर का है। और इधर जितना नंबर उन्होंने गेन किया एग्जामिनेशन में देख सकते हैं मार्क ऑब्टेन्ड हर एक अभ्यर्थियों का, जितना कि देखिए 3877 अभ्यर्थियों का पूरा ये लिस्ट में उनका कितना नंबर गेन किए वो सारा स्पष्ट फेयर तरीके से पारदर्शी रूप से आप लोग का ये जारी किया गया है। ये तो हो गया रिजल्ट की बात। अब चलिए हम लोग बंद उधर देखते हैं कट ऑफ कैसे जारी किया गया है। सो यदि हम लोग इस जिला में बात करते हैं तो टोटल पोस्ट की जो संख्या थी वो एक पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देखे होंगे वन बाय थर्ड के अनुपात में रिजल्ट प्रकाशित होने की बात कही गई थी। तो एक का जो तीन गुना हो जाता है वो आप लोगों का चार सौ नवासी हो जाती हैं। बट यहाँ पे बात करते हैं रिजल्ट कितने लोगों का प्रकाशित किया गया है, तो पाँच सौ अंठावन लोगों का कुल अभ्यर्थियों का रिजल्ट यहाँ पे प्रकाशित किया गया, जो कि तीन गुना लगभग ये तीन पॉइंट चार गुना के समथिंग मान लीजिए मोटा मोटी एक साढ़े तीन गुना रिजल्ट प्रकाशित किया गया है। चूँकि यहाँ पे कट ऑफ देखिएगा ना, बहुत सारे अभ्यर्थियों का एक ही कट ऑफ वो चीज़ आ गया है, इस वजह से देखिए इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा लिया गया है। चूँकि इसका आप रनिंग पता होगा जो 1600 मीटर का है वो काफ़ी टफ रनिंग है। छः मिनट में पुरुष अभ्यर्थियों, फीमेल का तो थोड़ा सा आसान ही है, बट पुरुष के लिए काफ़ी टफ है। और ये कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप लोग का संपूर्ण देख सकते हैं। ये पहले आप लोग का बी सी वन का रिजल्ट प्रकाशित किया गया है। जैसे यहाँ पे सीट है आप लोग का।
बी सी वन का सीट है, ई डब्ल्यू एस का सीट था, एस टी का सीट था और जनरल कैटेगरी। तो चार अलग मिनिमम यहाँ पे कट ऑफ आप लोग का जारी किया गया है। चार पीडीएफ आप लोग के जारी किए गए हैं, जो कि एसटी का अलग, एसटी के लिए जितना भी सीट था उनका लगभग तीन गुना ये सब लिया गया है। यदि हम लोग देख सकते हैं ये बीसी अभ्यर्थियों का है, बीसी वन अभ्यर्थियों। और रही बात मेरिट कट ऑफ कैसे बनाया गया है, तो पूरे जिला का कैटेगरी का सिर्फ कट ऑफ बनाया गया है। यहाँ पे मायने ये नहीं रखता कि आप एक ही बीट से रिलेट करते हैं या फिर अलग बीट से रिलेट करते हैं, एक ही पंचायत के या फिर अलग पंचायत के, एक ही प्रखंड के या फिर अलग पंचायत के। यहाँ पे जो कट ऑफ जैसे कि बी सी वन टोटल अट्ठासी अभ्यर्थियों को लिया गया है बी सी वन में, और बी सी वन का टोटल सीट था उसमें उनतीस, और लिए गए हैं अभ्यर्थी कितने, अट्ठासी अभ्यर्थियों को यहाँ पे दौड़ के लिए बुलाया गया है। तो बी सी वन का मिनिमम कट ऑफ देख सकते हैं उनतीस गया है। तो जिन अभ्यर्थियों का जो बी सी वन से संबंध है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग वन से संबंध रखते हैं, उनका उनतीस से जिनका जिनका नंबर ज़्यादा है उनको सारे लोगों को दौड़ के लिए बुलाया गया है। इस इस जगह पे आप देख सकते हैं सारे उनतीस लोगों से अधिक अभ्यर्थियों को यहाँ पे बुलाया गया। और बी सी वन में सर्वाधिक मार्क्स कितना देखिए इकतालीस मार्क ही इनके द्वारा वो चीज़ लाया गया बी सी वन के लिए। ये देख सकते हैं एस टी अभ्यर्थी टोटल एक सौ दो यहाँ पे अभ्यर्थियों को बुलाया गया है और इनका सीट जा टोटल था उनचालीस सीट, एक सौ दो को कैंडिडेट एस टी कैटेगरी के यहाँ पे सेलेक्ट किए गए हैं। मिनिमम नंबर की बात करते हैं तो मिनिमम कट ऑफ इन लोगों का उनचालीस नंबर रखा गया है। और मैक्सिमम एस टी में देखिएगा तो एस टी में मैक्सिमम कितना लाया गया, इनके द्वारा भी इकतालीस नंबर ही, यानी कि इकतालीस नंबर ही एस टी और बी सी वन के द्वारा लाया गया है। ये मैक्सिमम हो गया, बट इनका न्यूनतम जो कट ऑफ है वो उनचालीस है। अब ये हम लोग बात करते हैं ई डब्ल्यू एस के लिए, तो ई डब्ल्यू एस देखिए टोटल उनचास कैंडिडेट को यहाँ पे सिलेक्शन किया गया है और इनका सीट था मात्र पैंतीस सीट, पैंतीस सीट और उनचास अभ्यर्थियों को ही सिलेक्शन किया गया है। मिनिमम जो कट ऑफ गया है इसका पैंतीस नंबर मिनिमम कट ऑफ गया है ई डब्ल्यू एस का। ये देख सकते हैं ये जनरल अभ्यर्थियों का है, you are category के लिए तीन सौ उन्नीस अभ्यर्थी कुल दौड़ के लिए बुलाए गए हैं। और इनका यदि हम लोग सीट बात करते हैं तो इनका भी जो सीट था वो आप लोगों का पैंतीस गो सीट था। जनरल कैटेगरी में कितना सीट है, पैंतीस। जनरल में पैंतीस गो सीट है और टोटल अभ्यर्थी बुलाए गए हैं फिजिकल के लिए तीन सौ उन्नीस। मिनिमम देख सकते हैं पैंतीस नंबर मिनिमम कट ऑफ इनका जारी किया गया है। और इनमें भी मैक्सिमम नंबर कितना आया है तो मैक्सिमम लगता है जनरल कैटेगरी का ही आया है। देखिए पचास नंबर में इनका अड़तालीस नंबर तक इनका आया हुआ है। तो यहाँ पे जो दौड़ है अट्ठाईस तारीख को दौड़ है। यहाँ पे यदि हम लोग ओवरऑल बात करते हैं, देखिए जनरल कैटेगरी का, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का, बी सी वन कैटेगरी का और एस टी का। जनरल का जो कट ऑफ गया है वो आप लोग का कट ऑफ इनका कितना गया है, पैंतीस नंबर इनका कट ऑफ गया है। वहीं दूसरी ओर यदि हम लोग बात करते हैं ई डब्ल्यू एस का मिनिमम जो कटअप गया है वो पैंतीस गया है, बी सी वन का जो उनतीस गया है और एस टी का उनचालीस। ये कटअप फाइनली इस जिला के जो भी कैटेगरी सीट निकाला गया था, general, E W S, B C one और एस टी, इनका न्यूनतम ये कटअप इनका गया है। ये मिनिमम कटअप है। तो आप यहाँ से भी कटअप को आप एनालिसिस कर सकते हैं कि कितना कटअप आप लोगों का जिला में जा सकता है। सो फिलहाल ये सारे पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दिए जाएंगे, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा।